दोस्तों, काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि आप लवबर्ड्स पे भी वीडियो बनाए कीजिए। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो लवबर्ड्स के ऊपर होने वाला है। आज हम लवबर्ड्स की एक ऐसी प्रॉब्लम की बात करेंगे जो जिन्होंने लवबर्ड्स रख रखे हैं या जिनके पास लवबर्ड्स का सेटअप है उनको ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। दोस्तों, होता क्या है, लवबर्ड्स में eye infection बहुत अधिक होता है, यानी कि उनकी आंखें चिपक जाती है, उनकी आंखें सूज जाती हैं, पानी निकलता है। ये क्यों होता है दोस्तों और इसके क्या दिक्कत हो, हो सकती है हमारे बर्ड्स में, आज हम इसी इन्हीं सभी बातों पर चर्चा करेंगे। तो जिन भाइयों के पास लवबर्ड्स है उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जिन भाइयों ने लवबर्ड्स के सेटअप रख रखा है वो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वीडियो में काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है आपको, तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel Jaipur exotic birds info में। दोस्तों, आज हम लवबर्ड्स की एक बहुत ही आम बीमारी के बारे में बात करने वाले हैं। लवबर्ड्स में काफ़ी जल्दी आ जाती है ये बीमारी और बहुत तेज़ी से बर्ड्स में फैल जाती है। दोस्तों, इस बीमारी में आपके लवबर्ड्स की आइज़ में इन्फेक्शन हो जाता है। दोस्तों, इसके क्या-क्या लक्षण होते हैं मैं आपको बता देता हूं। अगर आपके बर्ड्स की आई फूली हो, उनकी आई से पानी निकल रहा हो या उनकी आई खुल नहीं रही हो, ये सभी लक्षण eye infection के होते हैं। दोस्तों, एक छोटा सा वीडियो भी आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे जिसमें ये सारी बीमारी आपको एक लवबर्ड्स में देखने को मिल रही है। एक लवबर्ड्स के पेयर में एक भाई ने ये ग्रुप में डाला था, जिसको, जिसका वीडियो मैं अपने वीडियो में डाल के आपसे शेयर कर रहा हूँ कि ये बीमारी किस तरीके की होती है। तो दोस्तों, अगर इसका सही समय पर इलाज नहीं किया गया तो सबसे पहले ये बीमारी आपके सारे लवबर्ड्स में फैल सकती है और इस बीमारी की वजह से आपके बर्ड्स की आंखों की रोशनी जा सकती है और वो अंधे हो सकते हैं। अब दोस्तों, अगर आपके बर्ड्स अंधे हो अंधे हो जाते हैं और उनकी आंखों की रोशनी चली जाती है तो आपके बर्ड्स ज़्यादा दिन सर्वाइवल नहीं कर पाएंगे, उनके खाना खाने में दिक्कत होगी और बहुत ही जल्दी मर जाएंगे। तो दोस्तों, इसलिए आपको ऐसी बीमारी का सही टाइम पे इलाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले दोस्तों, जिन लव बर्ड्स में ये eye infection होता है उन लव बर्ड्स को आपको अलग कर देना है अपने सभी बर्ड्स से, उनके अलग केज में रखना है ताकि और बर्ड्स में ये इन्फेक्शन ना फैले। अब आपको डेली अपने बर्ड्स को आई प्रॉब्लम है उसको हल्के से वार्म पानी से, कॉटन से लेके धोना है। यानी कि दोस्तों, उसको हल्के से गर्म पानी ले लीजिए आप, गुनगुना गर्म पानी, और एक रुई का टुकड़ा ले लीजिए, उससे उसकी आंखों को डेली धोइए। दोस्तों, पानी वार्म रहना चाहिए, बहुत गर्म ना हो पानी, ये आप अपना हाथ पर चेक कर लेना ज़रूर आँख धोने से पहले।
जब आप आंखें धो लें तो उसमें आपको एक आई की दवा है यूज़ करनी है, जिसका नाम है सिप्लॉक्स डी आई ड्रॉप, जो कि ह्यूमन की दवा है और आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। इस दवा की ड्रॉप आपको एक बूंद उसके बर्ड की आई में डालना है। दोस्तों, इस आई ड्रॉप के अलावा आप एक और आई ड्रॉप यूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है गेटलिक्स डी एम आई ड्रॉप। दोस्तों, ये जो दो, दोनों दवाएं बताया हूँ मैं, सिप्लॉक्स डी और गेटलिक्स डी एम, दोनों ही दोस्तों ह्यूमन मेडिसिन है, मतलब ह्यूमन आई ड्रॉप है, तो आपको आसानी से मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है और काफ़ी सस्ती आती है। तो आप ये दोनों दवा यूज़ कर सकते हैं। आपको बर्ड्स की आई धो के कॉटन से अच्छे से सुखा लेना है। दोस्तों, इनका आई ड्रॉप डालने से पहले आपको वार्म वाटर में अपने बर्ड्स के आई को अच्छे से साफ़ करना है, धोना है रुई से। उसके बाद एक और रुई का टुकड़ा लेना है और उसको बर्ड्स की आँख को अच्छे से सुखा लेना है। और इसके बाद दोस्तों आपको एक बूंद इस दवा की, दोनों में से जो दवा आप लाते हैं उसकी एक बूंद आपके बर्ड्स की आँख, एक आँख में डालनी है। जिस आँख में इन्फेक्शन है उस आँख में डालनी है। कोशिश करें दोस्तों आप बर्ड्स की दोनों आँखों में डालने की एक एक बूंद। इसके बाद जैसे ही आप बूंद आँख में डालें, इसके सिर को थोड़ा सा थपथपा दीजिए उंगली से, जिसकी वजह, जिससे फ़ायदा ये होगा कि पूरी दवा उसकी आँख में चली जाएगी। ऐसा आपको दोस्तों दिन में दो बार करना है और तीन दिन तक लगातार करना है। दोस्तों साथ में आपको बर्ड्स को खाने की भी दवा देनी है, जिसका एंटीबायोटिक देनी है, जिसका मैं आपको एक नॉर्मल एंटीबायोटिक बताता हूँ जो बहुत ही कारीगर एंटीबायोटिक होती है, मेरुकिन। पानी में मिला के आप दे सकते हैं। मेरुकिन एक लिक्विड फार्मूला आता है, आपको स्क्रीन पर दिख जाएगी मेरुकिन की शीशी। आप ये बाज़ार से ख़रीद के ला सकते हैं मेडिकल स्टोर से, और इसको पानी में मिला के आठ से दस दिन तक अपने बर्ड्स को देना है। अब दोस्तों इसकी कितनी मात्रा देनी है मैं आप लोगों को ये भी बता देता हूँ। आपको मेरिक्विन की चार से पाँच ड्रॉप दो सौ एम एल पानी के हिसाब से मिला के देना है और आठ से दस दिन तक देना है। दोस्तों आप इस मेडिसिन का प्रयोग अपने बर्ड्स पे करेंगे तो आपके बर्ड्स की इन्फेक्शन और आंखों की प्रॉब्लम जल्दी ठीक हो सकती है और का, आप काफ़ी भारी नुकसान से बच सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको लगता है कि वीडियो इन्फॉर्मेशन आपके काम आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही वीडियो को अपने फ्रेंड्स और ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि मैं ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो आप लोगों के लिए बनाता रहूँ। मिलते हैं फ्रेंड्स आपके एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ।